दोस्तों, आप सबका स्वागत है एसबीआई यूट्यूब चैनल में। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे banknifty और nifty के रिलेटेड कल 17 September को ये सभी पॉइंट हम डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों, यहाँ पर आप हाईलाइट में देख सकते हैं, देखेंगे कल मार्केट की ओपनिंग यहाँ पे banknifty की आपको किस तरफ देखने को मिलेगी, banknifty का ट्रेंड आपको कल किस तरफ देखने को मिलेगा और दोस्तों कल banknifty के क्या टारगेट रहने वाले हैं और कौन से लेवल पे आपको कौन सा सी, कौन सा प्रीमियम बाय करना है और कौन से लेवल पे आपको कौन सा पी प्रीमियम बाय करना है, ये सभी पॉइंट डिस्कस करेंगे। और दोस्तों वीडियो के एंड पे हम स्विंग ट्रेड के लिए स्पेशल स्टॉक्स भी देखेंगे जिनमें काफ़ी अच्छा प्रॉफिट आपको हो सकता है। और दोस्तों साथ में nifty के भी हम सभी ये वाले पॉइंट डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे हम banknifty की। हमारा सबसे पहला पॉइंट है मार्केट की ओपनिंग किस तरफ हो सकती है, लेकिन उससे पहले दोस्तों हम यहाँ देखते हैं कल के जो हमारे लेवल दिए थे उन्होंने कैसा कामकाज किया आज यहाँ पर। तो दोस्तों यहाँ पे हमारे पास वन आवर का टाइम फ्रेम है और यहाँ पर दोस्तों आप देख रहे हैं मार्केट कल इस जगह पे क्लोज हुआ था छत्तीस हज़ार आठ सौ पचास पे और इसके बाद का दोस्तों हमारा लेवल था छत्तीस हज़ार नौ सौ पचास का। आप देखते हैं सुबह इसके ऊपर ही गैप अप हुआ और यहाँ पे सेकंड लेवल था सैंतीस हज़ार एक सौ तीस का लेवल। दोस्तों यहाँ पर मार्केट ने आप देख सकते हैं कितने वॉल्यूम के साथ यहाँ पर ब्रेक किया और काफ़ी अच्छा यहाँ पर आगे रिटर्न हमें देखने को मिला हमारे लेवल्स के अकॉर्डिंग दोस्तों। और इसी लेवल पे दोस्तों हमने यहाँ पर टेलीग्राम पे जो है कॉल भी प्रोवाइड की थी, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर दस बज के तरतालीस मिनट पे आप देख रहे हैं ये वाला सी हमने 450 पे जो है यहाँ पर कॉल प्रोवाइड की थी और इसके बाद काफ़ी अच्छे 630 तक के आंकड़े देखने को मिले, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं 510 तक हमारे टारगेट जो है अचीव हो चुके थे। और उसके बाद आप हमारे प्रीमियम यूज़र्स का प्रॉफिट भी यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। काफ़ी अच्छा यहाँ पर प्रॉफिट हमारे यूज़र्स को देखने को मिला है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं हमारे मेंबर्स के आज के स्क्रीनशॉट। दोस्तों दोस्तों आप भी यहाँ पे हमारे साथ जुड़ सकते हैं प्रीमियम ग्रुप पे। तो अगर आप भी ज्वाइन करना चाहते हैं हमारा प्रीमियम ग्रुप दोस्तों, तो यहाँ पर आप डिटेल देख सकते हैं प्रीमियम ग्रुप की। तो यहाँ पर जो है हमारी डिटेल आपके सामने है। 499 में दोस्तों आप लाइफ टाइम के लिए ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर हर दिन nifty और banknifty की कॉल्स प्रोवाइड की जाती हैं। 90% की दोस्तों एक्यूरेसी चल रही है और साथ में यहाँ पे स्विंग ट्रेडर के लिए स्टॉक्स भी प्रोवाइड किए जाते हैं। तो ये वाला लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और comment बॉक्स में मिल जाएगा, आप हमें इस पर मैसेज कर सकते हैं टेलीग्राम पे, यहाँ पर आपको डिटेल दी जाएगी। पेमेंट डन होने के बाद आपको प्रीमियम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे यहाँ पे ऑप्शन चेन एनालिसिस से banknifty की। दोस्तों आप दोस्तों यहाँ पर देख रहे हैं ये है अठतीस हज़ार की स्ट्राइक प्राइस और जो सारा मोमेंटम है आगे की तरफ शिफ्ट हो चुका है। यहाँ पर आज सबसे ज़्यादा चेंज देखने को मिला और इसके साथ साथ इस पॉइंट पे दोस्तों दोस्तों जो हमारे पुराने रेजिस्टेंस थे वो अब काफ़ी आगे यहाँ पर बढ़ चुके हैं। अब अठतीस हज़ार पाँच सौ पे हमारा जो जोन यहाँ पर निकल के आ रहा है, आप यहाँ पर ऑप्शन चेन डाटा से देख रहे हैं और ओवरऑल राइटिंग भी यहाँ पर ओवरऑल आप देख सकते हैं तैंतीस हज़ार की अठतीस हज़ार पे रेंज पे है और अट्ठाईस हज़ार की राइटिंग यहाँ पे अठतीस हज़ार पाँच सौ की रेंज पे है दोस्तों। इसके पीछे का दोस्तों ये रीज़न है, यहाँ पर अगर हम banknifty का चार्ट निकालते हैं दोस्तों तो आज यहाँ पर वन डे का पैरामीटर लेते हैं हम और उससे देखते हैं यहाँ पे वन डे के टाइम फ्रेम से। तो यहाँ पे जो वन डे की कैंडल हमारे पास दोस्तों आ रही है, यहाँ पर आप देख रहे हैं इस कैंडल को, इसे हम जूम करते हैं तो दोस्तों ये कैंडल आप देख सकते हैं बहुत ही स्ट्रांग जो है बुलिश कैंडल आपको दिखाई दे रही है दोस्तों। तो इसके बाद हमें एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिलेगा। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं एक अच्छी बुलिश कैंडल दिखी थी, उसके बाद काफ़ी अच्छे आंकड़े दिखे थे। तो ऐसी बुलिश कैंडल के बाद हमें काफ़ी अच्छे आंकड़े अगले दिनों देखने को मिल सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर अगर हम वीकली टाइम फ्रेम देखते हैं तो उसमें कैसा हमारे पास पैटर्न निकल के आ रहा है वो भी हम देख लेते हैं दोस्तों। ऑप्शन चेन से तो हमारे पास काफ़ी बड़े यहाँ पर टारगेट निकल के आ रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं ये वाला वीकली जो कैंडल है हमारे पास, ये भी आप देख सकते हैं काफ़ी स्ट्रांग बुलिश मोमेंटम का है। लेकिन यहाँ पे वीकली बहुत महीनों पहले एक हाई बना था, तो ये पॉइंट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। ये जो हाई इससे पहले बन चुका है, तो ये रेंज आपने ज़रूर माइंड में रखनी है। ये ब्रेक होती है अगर, क्योंकि सभी बैंक्स में एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला है। तो ये रेंज दोस्तों यहाँ पर क्या निकल के आ रही है, यहाँ पर दोस्तों साढ़े सात सौ की रेंज है। यहाँ पे साढ़े सात सौ दोस्तों यहाँ देख सकते हैं आप, सात सौ बीस पे आज हाई बनाया है और यहाँ पे सात सौ पचास की ये रेंज काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपने ये ज़रूर माइंड में रखनी है। ये ब्रेक होते ही आपको आगे फिर से काफ़ी अच्छे आंकड़े देखने को मिलेंगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ हम बैंकिंग सेक्टर का इंडेक्स अगर उठाते हैं तो इसमें अगर हम वन डे का पैरामीटर यूज़ करते हैं, ये सभी बैंक्स का जो है यहाँ पर सेक्टर का इंडेक्स है और इसमें आप देख सकते हैं कितना अच्छा ब्रेकआउट हमें देखने को मिल रहा है दोस्तों। और यहाँ पर जो सेकंड ब्रेकआउट है वो भी यहाँ पर देखने को मिल चुका है। तो यहाँ से भी हमारे पास काफ़ी अच्छे टारगेट देखने को मिलेंगे, तो जिसके चलते सारा इफेक्ट banknifty पे पड़ेगा और साथ में हमें banknifty में काफ़ी बड़े टारगेट आगे देखने को मिल सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों जो मोमेंटम है, जो ट्रेंड है वो बुलिश है। ओपनिंग की बात करें, अभी मार्केट यहाँ पे सैंतीस हज़ार सात सौ की रेंज पे है दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ग्यारह हज़ार की जो है आज चेंज देखने को मिला है सी जोन में, और कंपेयर करें पी जोन में तो यहाँ पर भी जो है आ, कम ही रेंज आ रही है। यहाँ ग्यारह हज़ार है और यहाँ पे नौ हज़ार के आसपास है। तो यहाँ पे ओवरऑल फोर्टीन थाउजेंड है और यहाँ पे नाइन थाउजेंड ही है दोस्तों। तो यहाँ पे जो सी जोन है काफ़ी स्ट्रांग है, काफ़ी ज़्यादा राइटिंग हुई है यहाँ पर। तो आपको दोस्तों कल गैप अप के चांसेस दोबारा देखने को मिल सकते हैं। एक का 50 टू 70 पॉइंट का गैप अप आपको देखने को मिल सकता है banknifty में। बाकी ट्रेंड जो है दोस्तों काफ़ी बुलिश ट्रेंड है यहाँ पे banknifty में, जो कि हमने आपको बताया है। बैंकिंग सेक्टर में काफ़ी बड़े ब्रेकआउट हमें देखने को मिल चुके हैं दोस्तों। तो दोस्तों बाकी यहाँ पे अगर हम टारगेट की बात करें तो एक टारगेट तो आपका यही रहेगा दोस्तों सैंतीस हज़ार सात सौ पचास की रेंज दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टारगेट है अगले दिनों के लिए। और बाकी टारगेट दोस्तों यहाँ से हम जो है 15 मिनट टाइम फ्रेम यूज़ करके देखते हैं। तो यहाँ पर हमने वन आवर का टाइम फ्रेम दोस्तों यूज़ किया। आप यहाँ पर देख रहे हैं ये वाला जो आज ब्रेकआउट हुआ है ये काफ़ी स्ट्रांग पॉइंट है यहाँ पर। तो ये है सैंतीस हज़ार एक सौ चालीस से एक सौ साठ की रेंज, काफ़ी स्ट्रांग यहाँ पर जोन है। यहाँ से मार्केट रिवर्सल भी ले सकता है और अगर ब्रेक कर दे बाई the way तो आपको एक अच्छा मोमेंटम डाउन साइड में देखने को मिल सकता है दोस्तों। तो दोस्तों उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये वाली रेंज हमने यहाँ पर 15 मिनट टाइम फ्रेम से निकाली है। ये है दोस्तों सैंतीस हज़ार चार सौ पचास की रेंज। यहाँ पर मार्केट जो है स्ट्रगल किया यहाँ पर, तो यहाँ पर भी एक अच्छा जोन है। और उसके बाद यहाँ पे साढ़े सात सौ का जोन है दोस्तों। ये तीनों टारगेट आपके रहेंगे कल के लिए दोस्तों। तो यहाँ पर आपने किस हिसाब से जो है पोजीशन बनानी है, कौन सा यहाँ पे प्रीमियम बाय करना है, वो भी यहाँ पर हम डिटेल में देख लेते हैं दोस्तों। यहाँ पर 15 मिनट टाइम फ्रेम यूज़ करते हैं और यहाँ पर आप देख रहे हैं ये वाला जोन जो है यहाँ पे मार्केट ने स्ट्रगल किया था, तो इसलिए इंट्राडे के लिए ये लेवल काफ़ी अच्छा रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो साढ़े सात सौ की रेंज है ये हमें यहाँ पे जो यहाँ पे सीजनल आ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ये सस्टेन हो सकती है, यहाँ से रिवर्सल मिल सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे जो एंट्री लेनी है, अगर मार्केट इस लेवल को सस्टेन करता है साढ़े सात सौ की रेंज, तो यहाँ से आप जो है पीई बाय करेंगे दोस्तों, और वो पीई यहाँ से सैंतीस हज़ार नौ सौ का आपने पीई बाय करना है दोस्तों, सैंतीस हज़ार नौ सौ का यहाँ पे पीई बाय करना है दोस्तों। अगर मार्केट को ब्रेक कर देता है तो फिर आपने सैंतीस हज़ार छः सौ का यहाँ से सीई बाय करना है ब्रेक पे दोस्तों। तो ये इस लेवल की बात की दोस्तों। फिर लेवल है सैंतीस हज़ार चार सौ पचास का, अगर मार्केट ब्रेक करता है इसको तो यहाँ से आपने सैंतीस हज़ार छः सौ का पी बाय करना है। अगर मार्केट यहाँ से रिवर्सल लेता है, आके करेक्शन करके रिवर्सल लेता है, तो फिर आपने दोस्तों यहाँ से सैंतीस हज़ार तीन सौ का सी बाय करना है दोस्तों। इन द मनी में काम करेंगे दोस्तों, आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट होगा, विनिंग रेशो ज़्यादा होगा, आपका बजट ज़्यादा यहाँ पे यूज़ होगा लेकिन विनिंग रेशो ज़्यादा रहेगा। तो दोस्तों मार्केट अगर इस रेंज तक आता है, यहाँ से काफ़ी ज़्यादा चांसेस है मार्केट रिवर्सल ले, तो यहाँ से आपको जो है सैंतीस हज़ार का सी बाय करना है। अगर ब्रेक करता है तो फिर सैंतीस हज़ार तीन सौ का पी यहाँ से बाय करना है दोस्तों। तो ये सभी पॉइंट हैं banknifty के, और इनके अकॉर्डिंग हमने यहाँ पर लेवल्स जो हैं उनके अकॉर्डिंग प्रीमियम भी बता दिया है दोस्तों। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे nifty 50 के रिलेटेड। तो दोस्तों nifty 50 यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो यहाँ पर हमारे पास रेजिस्टेंस के जोन थे उसमें यहाँ पर जो नई एक्सपायरी हमारी 23 सितंबर की 18,000 की रेंज पे आप देख रहे हैं सबसे ज़्यादा राइजिंग देखने को मिल रही है। और यहाँ पे ही चेंज भी देखने को मिल रहा है सैंतीस हज़ार का आज की राइटिंग का चेंज, तो काफ़ी बढ़िया यहाँ पर राइटिंग हुई है और मोमेंटम बहुत आगे शिफ्ट हो चुका है दोस्तों। 18,000 के आंकड़े आपको देखने को मिल सकते हैं आगे।
और यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों अभी मार्केट 650 की रेंज पे है अभी यहाँ पर। तो यहाँ पर जो राइटिंग है वो बहुत कम है इस कंपेरिजन में, तो मोमेंटम काफ़ी आगे शिफ्ट होता आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो अब काफ़ी बुलिश मोमेंटम अगले दिनों आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर अगर हम पी जोन की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर भी आप देख रहे हैं काफ़ी जो मोमेंटम है वो आगे शिफ्ट हो चुका है। यहाँ पर छब्बीस हज़ार की सत्रह हज़ार छः सौ पे मोमेंटम पहुँच चुका है, जो कि यहाँ पर 450 पे था पिछली एक्सपायरी में हमने देखा। अब यहाँ से मोमेंटम शिफ्ट होकर आगे पहुँच चुका है दोस्तों, सपोर्ट जो है आगे की ओर पहुँच रहे हैं। यहाँ पर दोस्तों हम इसे टेक्निकली देखेंगे कि हमारे पास कैसे आंकड़े निकल के आ रहे हैं। तो यहाँ पर हमारे पास nifty फिफ्टी का चार्ट 15 मिनट का टाइम फ्रेम है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने बात की 600 का रेंज पे हमें सपोर्ट देखने को मिला है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये वाला सपोर्ट बिल्कुल 600 पे हमें एक स्ट्रगल देखने को आज मिला। तो ये इंट्राडे में कल आपको काम आएगा 600 की रेंज दोस्तों। यहाँ पे हम इसको परफेक्ट तरीके से लेवल भी निकालेंगे, पहले डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों उसके बाद हमें काफ़ी बड़े आंकड़े दिखाई दे रहे हैं, लेकिन हम जो आज का हाई बना है उसको ब्रेक होते एंट्री ले सकते हैं यहाँ पर। तो हमारा ये लेवल रहेगा, ये लेवल रहेगा, हम इसको भी लेवल यहाँ पर फाइंड करेंगे। लेकिन दोस्तों हम यह डेली बेसिस पे देखेंगे, उससे हमें एक अच्छा क्लियर व्यू मिलेगा कि कैसी स्थिति आगे बन सकती है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे पास डेली के कैंडल स्टिक्स हैं और यहाँ पर देख रहे हैं इस रेंज का ब्रेकआउट होते ही एक अच्छा हमें मोमेंटम देखने को मिल रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर 650 की रेंज ब्रेक होते ही जो आगे के आंकड़े हैं, बड़े आंकड़े दोस्तों वो देखने को मिल सकते हैं जो हमने ऑप्शन चेन से देखे हैं। तो आज 644 का हाई बना है दोस्तों यहाँ पर। तो यहाँ पर डेली बेसिस पे आप देख सकते हैं कितना अच्छा बुलिश मोमेंटम दोबारा से हमें देखने को मिल रहा है कंसोलिडेशन फेज के बाद। और यहाँ पर वीकली अगर हम बात करें, यहाँ पर हमारे पास वीकली का कैंडल स्टिक्स भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर एक ये वाला जो कैंडल स्टिक देखने के बाद आप अभी कितना बुलिश मोमेंटम का कैंडल स्टिक देख पा रहे हैं। तो nifty फिफ्टी में भी काफ़ी अच्छा बुलिश मोमेंटम बन चुका है। तो आप यहाँ से कल के लिए लेवल पे काम करेंगे दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा कल का लेवल अभी भी यहाँ पर अवेलेबल है और यहाँ पर 540 की रेंज थी। तो यहाँ पर सुबह मार्केट ने इसे ब्रेक किया और देख सकते हैं इसको रीटेस्ट किया दोस्तों यहाँ पर, फिर यहाँ से एक अच्छा मोमेंटम लिया आपकी तरफ दोस्तों। आपका लेवल बहुत ही काम आया आज के दिन। और दोस्तों डाउन साइड का जो लेवल था वहाँ तक मार्केट करेक्शन करने के लिए आज नहीं आया, तो अप साइड का लेवल ने काफ़ी अच्छा काम किया nifty फिफ्टी में भी। तो आज हम यहाँ पर ड्रा कर लेते हैं कल के इंट्राडे के लेवल हमारे क्या रहेंगे। तो दोस्तों यहाँ आज का जो हाई है दोस्तों, यहाँ पे आप इसकी 650 की रेंज रखेंगे, 17,650 की रेंज अगर ब्रेक होती है तो आप दोबारा से इसमें एंट्री ले सकते हैं। जैसा कि हमने ऑप्शन चेन से देखा हमारे रेजिस्टेंस काफ़ी आगे शिफ्ट होते दिख रहे हैं और अब यहाँ पे मंथली एक्सपायरी आ रही है तो आप यहाँ से एक अच्छा व्यू ले सकते हैं, क्योंकि मंथली एक्सपायरी पे हमें आंकड़े जो हैं वो थोड़ा ज़्यादा रियल दिखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बाकी बात करें एक डाउन साइड में ये वाला जो फेज था यहाँ पर आज का, सत्रह हज़ार पाँच सौ नब्बे का जो फेस था, ये भी काफ़ी स्ट्रांग जोन है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर 600 का जो हमने ऑप्शन चेन से देखा तो यहाँ पर ये दो लेवल रहेंगे nifty फिफ्टी के दोस्तों। और अगर और मार्केट नीचे आता है दोस्तों, उसमें जो हमारा यहाँ से लेवल रहेगा वो आप यहाँ पर देख रहे हैं पाँच सौ पचास से पाँच सौ साठ की रेंज। तो इन तीनों लेवल्स पे आप काम करेंगे। यहाँ पर आपने कैसे काम करना है वो आपको यहाँ पर बता देते हैं कौन सा प्रीमियम बाय करना है। उसके बाद ओपनिंग देखेंगे डाटा, वो भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। दोस्तों अगर मार्केट सत्रह हज़ार छः सौ पचास को ब्रेक कर देता है तो आप यहाँ से सी बाय करेंगे, सत्रह हज़ार छः सौ का आप सी यहाँ से बाय करना है आपने दोस्तों। अगर यहाँ पर मार्केट सस्टेन करने बढ़ जाता है, रिवर्सल लेता है, सत्रह हज़ार सात सौ का पी आपने यहाँ से बाय कर लेना है। इस पॉइंट की डिस्कस कर ली हमने दोस्तों। मार्केट इस पॉइंट तक अगर करेक्शन करने के लिए आता है, यहाँ से रिवर्सल लेता है, तो यहाँ पर आप सत्रह हज़ार पाँच सौ का सी बाय करेंगे दोस्तों इन द मनी. अगर मार्केट ब्रेक कर देता है तो सत्रह हज़ार छः सौ का आप दोस्तों यहाँ पर जो है पी बाय करेंगे, सत्रह हज़ार छः सौ पचास का पी यहाँ पर आप बाय करेंगे दोस्तों इस लेवल पे। तो दोस्तों बाकी इस लेवल पे अगर मार्केट आता है यहाँ पर सत्रह हज़ार पाँच सौ साठ और पचास की रेंज पे रिवर्सल लेता है तो सत्रह हज़ार पाँच सौ का यहाँ से सी आपने बाय करना है। अगर मार्केट ब्रेक कर देता है दोस्तों यहाँ पर आप सत्रह हज़ार छः सौ का पी बाय करेंगे, यहाँ छः सौ पचास का पी दोस्तों। यहाँ पर ये सभी लेवल हैं, इन पे हमने यहाँ पर बता दिया कौन सा प्रीमियम आपको बाय करना है जिसमें आपको अच्छा प्रॉफिट हो सकता है इन द मनी में दोस्तों। तो दोस्तों बाकी nifty की ओपनिंग की अगर हम यहाँ पर बात करें दोस्तों, तो ओपनिंग का जो चेंज है वो हम देखते हैं यहाँ पर अभी जिस जोन में मार्केट हमें देखने को मिल रहा है दोस्तों। तो यहाँ पर बात करें सिक्स थाउजेंड का चेंज हमें देखने को मिल रहा है, एक अच्छी राइटिंग इस साइड हमें और टोटल ग्यारह हज़ार की दोस्तों। तो यहाँ पर अगर हम देखें दोस्तों पी जोन में, और यहाँ पर देख सकते हैं तीन हज़ार और तीन हज़ार, तो बहुत कम राइटिंग है इस जोन में और सी जोन में काफ़ी ज़्यादा है। तो एक आपको गैप अप यानी बीस तीस पॉइंट का आगे गैप अप देखने को यहाँ पे इसमें भी मिल सकता है nifty फिफ्टी में दोस्तों। मोमेंटम भी बुलिश है, टारगेट भी देख लिया और ओपनिंग जो है गैप अप में देखने को मिल सकती है दोस्तों। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे हमारा स्पेशल स्टॉक यहाँ पर कौन सा है स्विंग ट्रेड के लिए, जो कि कल आपको काम आ सकता है। पहले हम अपने कल के दिए हुए स्टॉक की बात कर लेते हैं। बंधन बैंक ने हमारा फर्स्ट टारगेट अचीव कर लिया दोस्तों। यहाँ पर ये स्टॉक हमने कल की वीडियो में दिया था और उससे पहले हमने प्रीमियम ग्रुप में इसके टारगेट भी दिए थे। यहाँ पर 290 पे दिया था, 297 पे हमें देखने को मिल रहा है। काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला था, तो काफ़ी अच्छे टारगेट इसमें हमें अचीव होते दिख रहे हैं दोस्तों। आगे स्विंग ट्रेड के लिए दोस्तों स्टॉक है हमारा यहाँ पर हिंदुस्तान पेट्रोल, और यहाँ पर दोस्तों इसमें आप देख रहे हैं काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट हमें देखने को यहाँ पर मिल रहा है। तो दोस्तों कल आप अगर ये पॉजिटिव मोमेंटम में वन टू हंड्रेड एट्टी थ्री पे आप इस पे एंट्री ले सकते हैं। बाकी जो टारगेट है इस पे वो आपको यहाँ पर प्रीमियम ग्रुप में बताएंगे, आप प्रीमियम ग्रुप की डिटेल देख के ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पर एंट्री इसमें ले सकते हैं आप, एक स्विंग ट्रेड के लिए काफ़ी अच्छा प्रॉफिट इसमें आपको देखने को मिल सकता है। आज का स्पेशल ट्रैक यहाँ पे हिंदुस्तान पेट्रोल था, जिसमें आप डेली बेसिस पे देख रहे हैं अच्छा ब्रेकआउट हुआ है। और अगर हम वीकली की बात करें तो यहाँ पर वीकली देख रहे हैं मार्केट एक बुलिश मोमेंटम बना रहा है और फिर यहाँ पे करेक्शन लिया, अब दोबारा से मोमेंटम अप का हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है दोस्तों। तो काफ़ी अच्छे पॉजिटिव मोमेंटम है यहाँ पे हिंदुस्तान पेट्रोलियम पेट्रोल और यहाँ पर हम इसका डेली हम देख लें तो यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। तो आप इसमें एंट्री ले सकते हैं स्विंग ट्रेड में काफ़ी अच्छे टारगेट इसमें आपको देखने को। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही था। बाकी आप हमारे साथ प्रीमियम ग्रुप पे जुड़ सकते हैं। 499 में आप लाइफ टाइम के लिए ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर हर दिन nifty और banknifty की कॉल्स प्रोवाइड की जाती है। साथ में यहाँ पे स्विंग ट्रेड के लिए स्टॉक्स भी प्रोवाइड किए जाते हैं। 90% की एक्यूरेसी चल रही है दोस्तों। ये वाला लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और comment बॉक्स मिल जाएगा। आप हम इस पर टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, यहाँ पर आपको डिटेल दी जाएगी। पेमेंट डन होने के बाद आपको प्रीमियम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों बाकी वीडियो को लाइक शेयर कर लें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं आपके साथ एक नई वीडियो में, अपना ध्यान रखिएगा। Good bye.